है। राजस्थान में ERCP के मुद्दे को लेकर सियासत गर्मा रही है। कांग्रेस के बड़े बड़े नेता भी ERCP को राष्ट्रीय योजना बनाने के लिए मांग कर रहे हैं और ऐसे में विपक्षी पार्टी बीजेपी के नेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore ने भी एनडीटीवी से खास बातचीत की है और अपनी बातचीत में उन्होंने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष Dotasra पर हमला बोला। देखिए, गजेंद्र सिंह शेखावत के साथ बातचीत के वो अंश भी आपको दिखाते हैं, लेकिन साथ ही साथ जिस तरीके से बीजेपी के नेताओं के साथ बातचीत की जा रही है, बीजेपी के नेताओं का क्या कहना है, जरा सुनाते हैं आपको।
राजस्थान में चुनावी रण है वो सज चुका है। 25 नवंबर को राजस्थान में चुनाव होने हैं। हमारे साथ में नेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore साहब हैं। सर, मेवाड़ की धरती पर 16 तारीख को JP Nadda साहब आ रहे हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष, क्या रणनीति है भाजपा की?
भारतीय जनता पार्टी cadre based party है। हर बूथ पर पचपन हजार बूथ पर हमारी फोटोयुक्त कमेटियां बनी हुई है। हर बूथ पर 15 से लेकर 21 कार्यकर्ता तैयार खड़े हैं। हमारी कार्यकर्ताओं को, हमारे संगठन को और उसकी धार किस प्रकार पहनी हो, अपने कार्यकर्ताओं से मिलने के लिए, संभागीय स्तर के कार्यकर्ताओं से मिलने के लिए हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष महोदय पधार रहे हैं। मैं समझता हूं उनके आने से हमारी संगठनात्मक गतिविधियां और तेज होगी। कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी में यही तो फर्क है। कांग्रेस का संगठन आज भी गोविंद जी Dotasra के थैले में कैद है, वहां से निकला नहीं। निकला तो उस पर किस प्रकार के आरोप प्रत्यारोप लगे। जंबो उन्होंने अपने सचिव नियुक्त किए और सचिवों ने बाहर आकर जिस प्रकार का खरीद फरोख्त की बात की वो भी सामने है। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे संगठन के मुखिया है, परिवार के मुखिया है। उनका आना, कार्यकर्ताओं के बीच में जाना, कार्यकर्ताओं से सहजता से बात करना, जहां एक और कार्यकर्ता को संबल मिलता है वहीं उनके आने से प्रेरणा मिलती है।
सर, आज से कांग्रेस भी ERCP के मुद्दे पर भाजपा को घेरने का काम करेगी, आंदोलन करने की बात करी आज से।
भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध में कोई मुद्दा नहीं, चाय के प्याले में तूफान पैदा करना कांग्रेस की फितरत रही है। ERCP के अंदर खुद गहलोत साहब ने राज्यपाल के अभिभाषण में ये कहा कि दो हजार इक्यावन में वो ERCP को पूरा करेंगे। उनका मकसद अगर ERCP को पूरा करना होता तो उन्होंने बजट के अंदर दो हजार बीस इक्कीस में सैंतीस हजार छह सौ करोड़ की घोषणा की थी। किसने उनको मना किया? ERCP का झुंझुना बनाकर बजाकर वो तेरह जिलों के अंदर एक भ्रम पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, इससे कामयाब नहीं होंगे, लोग जान चुके हैं। और देश के प्रधानमंत्री जी ने दौसा के अंदर जब ये कहा कि ERCP के अंदर इस राष्ट्रीय परियोजना इसको घोषित भी करते हैं तो पचास परसेंट हिस्सा लागत का राज्य सरकार को देना पड़ता है। वो नदी से नदी जोड़ने के लिए उन्होंने एक विकल्प प्रस्तुत किया था। राज्य सरकार एक कदम भी नहीं चली। ERCP के नाम पर सिवाय राजनीति के दूसरा कोई काम गहलोत साहब कर नहीं रहे।
सर, सीएम Ashok Gehlot ने हाल ही में आपको लेकर बयान दिया कि पहली लिस्ट में Rajendra Rathore का नाम नहीं है।
मेरा नाम तो किसी भी सूची में नहीं रहे। मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूं। पार्टी जिस प्रकार का उपयोग करेगी वहां उपयोग करेंगे। हमारे यहाँ किसका नाम कब आया इसका कोई मायना नहीं है। यहाँ कांग्रेस की तरह टिकट मिले टिकट नहीं मिले तो टिकट फाड़ें, इस प्रकार का खेल नहीं चलता।
ये थे नेता प्रतिपक्ष Rajendra Rathore, जिनका कहना है कि भाजपा की जीत है वो तय है। एनडीटीवी इंडिया के लिए चूरू से गजेंद्र सिंह।